हाई गाईज वेलकम बेक टो माई चानल मैं हूसु कमाउर मेरे चानल पर फिर से एक बर आपको स्वागत है तो आज अगेन मैं एक रेसिपी लेक आई हूँ और यह एक ऐसी रेसिपी है कि अगर आपने इसे अपने लंच में या पर ब्रेक पास्ट में या पर डिनर में आपने खा लिया पंदला दिन तक तो बॉड़ी फैट जो है आपका मैं यहां पे आपके बेट की बात नहीं करी हूँ यहां पे आपके चर्वी की बात करी हूँ जो आपके पेट में जमी हुई है कमर में जमी हुई है थाइस में जमी हुई है हिस में जमी हुई है पर जमनी हुया यानि आम फैट है तो यह उसको पुरी तरह से पिगला देगा बहुत अच्छे से पिगला देगा और यह बितारें कि क्यों पिगलाईगा विकॉस इसमें नो काप से जिए नो कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल भी नहीं है यह जीरो काप रेसिपी है और बहुत दिलिशियस रेसिपी है वेगटेरियन और और वेगटेरियन वाले दोलो लोग खा सकते हैं इसे बहुत ही ट्रेमेंड़ेस वर्क किया है मेरी फैट लॉस जहनी में इसने और मैंने इसे लँच दिन में एक जो है में जरूर आड ऐड़ किया है यह कीटो फेंड प्रेंड़ी है मैं यह भी पताना चाहँगी कि जो लोग कीटो डाइट में हैं इसे यह ले सकते हैं आपको साथ , अपनी पेख कशी शेयर किये खुई थी है ? तो , टाइम पवेश नहीं करते हैं ? वीडियो के तरह बठते हैं लुकिन उसे पहले जिन्वी लोगे ने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है पटाफ़ट से सब्सक्राइब कर लिजे और पगल में छोटी सी बैल लाइकन लगी है उसे प्रेस करना बिल्कुल भी ना मग भूलिएगा तो चलिए चलते हैं वीडियो तो फ्रेंट्स इस डिश को बनाने के लिए आपको चाहिए गोभी और आपको इसे बहुत चोटे-चो जो उसका हार्ट पाट है उपर से हार्ट पाट निकालके अंदर से सॉफट पाट जरूर लीजेगा और इसके बात बहुत अच्छे से इसको वाश करना है एक चीज़ में बताऊंगे बहुत से लोगों के मन में यह होता है कि थाइराइड वाले गोभी नहीं खा सकते हैं ल अच्छे से वाल करना है गोभी थाइराइड पेशंट खा सकते हैं अपने मन से चीज़ निकाल दीजे कि थाइराइड पेशंट को भी बिल्कुल खा सकते हैं और इसमें कार्फ बिल्कुल भी नहीं होते हैं तो वेट लॉस का फैट लॉस का यह बहुत ही अच्छा जरिया ह तो इसलिए मैं इसे खाती हूँ और थाइराइड था बिल्कुल भी clicking the reaction to the thyroid gland टो आपको पानी से चाहन के अलग रख देना एक पान चढ़ाना है उसने आपको चुकन अपान डाला है तो यह जुभी मैंने पूरी दिखाई है यह मेरी तीन 4 दिन का जो है वो लंच है प्रमेज चम्मच एक चम्मच सेट के जादा ही हो जाता है, उसके बाद आपको तिमिन सीड्स डालना है, हरी मिर्च जान डालना है, जैसा भी टेस्टी लगे आप उसे कोडिक बनाईएगा, मैं इसमें हरी मिर्च डालूंगी, प्यास, टमाटर, घेर, घेर, सारे मसाले चीज में बाता है उसमें लाशू नहीं अढ़ान करना है तो ये चीज़ धान रखिएगा है आपको लो आप राशू पहँ प्याज डालना है ब्राउन करना है जैसे आप ब्राउन करते हो वह राउन करना है और बस ये ध्यान रखेगा कि जो भी लोगों के मन में होता है कि गोभी है वो thyroid patient नहीं खा सकते तो ये चीज मैं उनके मन से निकालना चाहती हूँ बिकॉस मैं अब में lunch, dinner, आप इसे dinner में भी ले सकते हूँ breakfast में जैसे मैंने आप देखा आपने की मैंने breakfast में से लिया है बनाना और जैसा भी आपके उधर बनता हो जैसे कि हमारे यूपी साइड में हम ऐसा खाना पसंद करते हैं बाहर के लोग साउथ की जैसा भी खाना पसंद करते हैं वह वैसा बना के खाएं तो हर जगा की मसाले हर जगा का टेस्ट अलग है आप इसमें coconut बाद डाल सकते हूँ आप इसे coconut चट्मी के साथ खा सकते हैं बिकॉस coconut भी लोग का बहुत ही अच्छा option है उसकी चट्मी के साथ आप इसे सर्फ कर सकते हूँ इसके बाद मैंने इसमें टमाटे डाला है बहुत सारे मसाले डाले हैं जो हमारे इधर साइड में चलते हैं जस्ट लाइक टर्मरिक पाउडर कोरियंडर पाउडर गरम मसाला आम पाउडर जो भी आपको पसंद है वह आप इसमें डाले हैं मैंने ढख दिया है ताकि मसाले प्याज और टमाटर अच्छे से अब्ज़ौब कर ले और उसका एक टमाटर भी मैश हो जाए तो यह देखें टमाटर मैश हो चुके हैं और इसके बाद जो गोभी थी इसे मैंने रग त्याद था च्छान के इसका पानी भी अच्छे से सूख गया है तो डिश खाये, enjoy करिए, body fat पूरी तरह से गला के रख देगा, अगर आपने खाया इसे, because no-cup dish है, ये keto वाले भी खा सकते हैं, आप इसे पोहब हो सकते हैं, keto पोहब हो सकते हैं, gobi का पोहब हो सकते हैं, इस तरह की जो no-cup recipe हैं, इस समय में आप से share करती रहूंगे, जिससे की body fat कम करिए, अब बार ही है, weight loss के नहीं, body fat कम करने की, जो में बहुत ही एक सरदर्द बन चुका था, लेकिन आज की डिएम मैंने अपना body fat भी खतम कर दिया है, और इन सारी चीजों से मैंने अपना body fat खतम किया है, belly fat, arm fat, कमर का fat, thighs fat, तो इस तरह से खाये, बनाये, enjoy करिए, और मेरे साथ picture जरूर टैक करिएगा, Instagram पर जिसकी idea है, subham sunshine, खाने में बहुत टेस्टी लगता है, तो दो-तीन दिन का ये मेरा हो गया है, और इसे मैं निकाल के फ्रिज में द्रग दूँँगी, खाये, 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 खा जरूर बनाना कितना असान है, जैसे आप घर में heart cheese बनाते हो, वैसे ये से कुछ भी मैंने तीम जहाम आड नहीं किया है, जीरो काप recipe है, अगर एड करोगे तो body fat जाएगा ही जाएगा, जो सबसे important है, आपका अगर नहीं चाहरा तो कोई problem नहीं है, लेकिन आपका fat जाना ब मैं आप से बात करती हूँ, तो अगर वीडियो जड़ा साइब लगा हो तो लाइक करजेगा, चैनल पसंद आपको सब्सक्राइब कर लीजेगा, तो मिलती हूँ बहत ही ज़दी एक नए एमिली के साथ करते हूँ